हेलो दोस्तो स्वागत है आपके अपने चैनल APN classes में दोस्तो जैसा कि आपको पता है आपका next English का paper है तो friends इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जो class 12 English के student है वो अपनी तयारी कैसे करें मालनो जो student अभी तक English में कुछ नहीं पढ़ा है वो अपनी तयारी कैसे start करें तो friends हम जो आपको trick बता रहे हैं अगर उस trick से आप पढ़ोगे तो guarantee आप English में काफी अच्छा marks ला पाओगे तो सबसे पहले हम कुछ छोटी छोटी बातों पर बात कर लेते हैं तो देखो friends आपक Section A 60 A में आपको 50 marks का question रहते हैं और Section B 50 marks कर रहते हैं सबसे पहले Section A के बारे में नहीं बात करेंगे सबसे पहले Section B के बारे में बात करेंगे अब इसके बारे क्यों बात करेंगे वह भी आपको बता चैते हैं THAT c ये grammar grammar आपका 8 marks के पूछए जाते है, vocabulary जो वोकेविलडरी रहता है ये आपके 14 marks के पूछई जाते है जो translations रहता है, hindi to English ये 10 marks के, essay writing 12 marks के concealer केεια तो unseen 6 marks के। तो सबसे पहले आपको इसको ध्यान देना, देखो मैं कहाँगा, जो student अभी से start करें, वो grammar को सबसे last में touch करें सबसे last में grammar क्यों पढ़ें देखो जो examiner check करता है copy अगर grammar का question आप थोड़ा सा भी गलत करते हो तो वो आपको पूरा zero marks देगा लेकिन एसे में ऐसा नहीं होता है एसे में step marking होती है मलब जैसे 12 नमर का एसे पूछा जा रहा है और मालो एसे आपको दे दिया लिखने के लिए मालो मेरे हिसाब साथ सबसे अच्छा रहाएगा कि सबसे पहले अपना essay writing और unseen passage तयार कर लो unseen passage में भी क्या रहता कि पैसे दिया रहता है और question दिया रहता है तो जो पैसे दिया रहता आप उसी को पैसे को अच्छे से पढ़ लोगी तो उसी में उसका answer भी चीपा रहता तो यह द क्या होगे तो कुछ नंबर तो आपको जरूर देगा ऐसा rule रहता है लेकिन grammar में ऐसा नहीं है अब बात कर लेते हैं translation का तो Hindi to English translation भी आप कर सकते हो अब बात करते हैं यह भी easy होता है 10 नंबर तो नहीं मिलेंगे मालो जितने भी देंगे आप सब नहीं कर पाओगे लेकिन कुछ आपको idea मिल जागा कैसे उस टाइप के question करते हैं तो यहां से देखो आप grammar को section B में सबसे last minute attempt करना सबसे पहले मैं यही कहूंगा कि आप A से और unseen passes को सबसे पहले solve कर लेना तो आपके लिए काफी फायदा होगा उसके बाद translation को देख लेना और इसमें जितने भी synonyms, an antonyms, one word substitution रहेंगे उसको एक बाद पढ़ लेना अब बात करते हैं आपका section A के बारे में तो देखो English approach में आपका 3 type के question पुछे रहते हैं एक 8 number का, एक 4 number का और एक 4 number का इसमें देखें जो 8 number का रहता है उसमें reference context समझाना रहता है, passage दे दिया रहता है और 4 number में आपका short type question और इसमें filling the blanks, तो आप इसको छोड़ देना ये जो short type question रहेगा और ये filling the blanks इसको आप पढ़ लेना, क्योंकि filling the blanks तयार करना आपके लिए easy रहेगा, अब बात करते हैं देखो जितना आप इस 8 number पे दोगे उससे अच्छा है जो merchant of vanish रहेगा उसको आप देख लेना इसम what type के question रहते हैं वह पूछा जाते, इनको भी आप अच्छे से तयार करना आपको बता दे, merchant of vanish जो 8 marks का हम 4 question आपको बता हैं, description में उसका link मिल जागा, वहां से देख लेगा, देखिए जितने भी important topics हो हम आपको अपनी channel पर बता चुके हैं, बस description में जो जो link दिया रहेगा उसको भी आप अच्छे से पढ़ लोगे, तो यह मेरी guarantee आप 50 नमर तो असानी से लाद होगे, जो जिस system से मैं आपको बता हैं, उस system से आप पढ़ोगो तो आप काफी अच्छा नमर पा सकते हो, और देखो उसके बाद आप क्या करना, यह 8 marks का, इसमें आपको इस्टेंजा दिया रहता, उसको explain करना रहता, तो मैं कहूंगा, कम टाइम बचा है, तो इस पे आप बिल्कुल ध्यान मतलत देना, सबसे पहले आप जो central idea रहता है, उसको 6 marks कर रहता है, most important central idea आपको बता चुके हैं, description में उसका भी link दे देंगे, वहां से आप देख लिजेगा, तो आप आपको सबसे पहले ये देखना है कि कौन से चीज आपकी कम time ले रहे है, देखो exam में सबसे important time management होता है, आपके पास time कम बचा है, तो आपको पता होना चाहिए कौन सा topic पहले पढ़के हम ज्यादा marks पास सकते हैं, जैसे figure of speech है, इसको भी आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, इसका भी हम वीडियो बना चुके हैं, इसका definition और example जरूर आप एक बार देख लेना क्योंकि exam में वह भी पूछे जाते हैं, तो कुल मिला के 100 marks का, ऐसे ही आपका format रहता है और इसी type के आपके question पूछे जाते हैं, तो मैं कहूंगा सबसे पहले आप section A में वर्चुन आफ व poetry का यह central idea इसको तजार कर लेना और English का short stories तजार कर लेना, यह आपका time बचा सकता है, क्योंकि जितना आप time English pros पर दो कि उसमें काफी chapter है, वो time taking चीज़ है, तो आपको सबसे पहले यह ध्यान देना कि कम time में आप ज्यादा cover कैसे कर सकते हो, तो यह कुछ important बात है, और section B मे भी आपको बता दिये, तो इस तरीके से पढ़ोगे तो guarantee आपके word exam में अच्छे marks आएंगे,